ओके, तो यहाँ पे हमारे पास आ गया है boAt Airdopes Flex 454। ये मुझे अमेज़न पे पड़ गया है सिर्फ दो हज़ार रुपए का। और भाई इसका प्राइस देखकर और इसका फीचर देखकर मैं बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज हो गया था, क्योंकि यहाँ पे फीचर और प्राइस बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहे हैं। दो हज़ार रुपये के अंडर में ये आ रहे हैं और भाई उसके हिसाब से फीचर्स बहुत ही अच्छे हैं। बातें करते करते यहाँ पे जो है बॉक्स खोलेंगे। वैसे ये आपको अमेज़न पे मिल जाएगा, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से जाकर आप इसे खरीद सकते हैं। ये देख सकते हैं ये है बिल, ये मुझे पड़ा है one thousand nine hundred ninety nine rupees, मतलब दो हज़ार रुपए का। और ये है box boat flex four five four A N C का। यहाँ पे काफी सारे फीचर्स लिखे हुए हैं, पीछे भी काफी सारे फीचर्स लिखे हुए हैं। जल्दी से इसको खोल लेते हैं। बॉक्स खोल दी। सबसे पहले आपको यहाँ पे ईयरबड्स देखने को मिल जाएंगे। वैसे यहाँ पे इसको रखते हैं साइड में। साथ में आपको एक्स्ट्रा ईयर टिप्स और टाइप सी केबल मिल जाता है चार्जिंग के लिए। साथ में काफी सारा पेपर वर्क और एक बोट हेड का स्टिकर। और यहाँ पे डिजाइन आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है। बोट का यहाँ पे लोगो है, एक छोटा सा एलईडी इंडिकेटर है, नीचे की तरफ एक टाइप सी पोर्ट, एक रीसेट बटन भी दिया गया है जिसको आप यहाँ पे क्लिक करके इन ईयरबड्स को रीसेट कर सकते हैं और नए स्मार्टफोन के साथ पेयरिंग या फिर कनेक्ट कर सकते हैं। बात करूँ इसके डिजाइन की तो काफी अच्छा लग रहा है यार यहाँ पे डिजाइन, लेकिन बहुत ही मोटा है, बहुत ही बल्कि है। तो डेफिनेटली अगर आप इसे जीन्स के पॉकेट में डालोगे तो आपको ना यहाँ पे फील होगा कि भाई पॉकेट में कुछ तो मोटा सा रखा हुआ है और आपके पैंट में ऐसा उभरा हुआ दिखेगा भी बाहर से। लेकिन यहाँ पे कलर वगैरह काफी अच्छा दिया गया, देख सकते हैं ऊपर की तरफ ग्रे, नीचे की तरफ ब्लैक, तो हल्का सा यहाँ पे टच दिया गया है, प्रीमियम टच, जो कि काफी ज्यादा अच्छा लगता है देखने में। वैसे ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी है, लेकिन यहाँ पे हिंज मुझे थोड़ा सा यहाँ पे लूज लग रहा है, हिंज यहाँ पे ऑलरेडी हिल रहा है आउट ऑफ the box. लेकिन वहीं पे ईयरबड्स की बात करूँ तो इसके ईयरबड्स मुझे बहुत ही ज्यादा मोटे लगे, काफी ज्यादा थिक लगे, काफी ज्यादा यहाँ पे ना बल्कि लगे मुझे। लेकिन अगर आपको इसका डिजाइन पसंद आता है तो आप इसके साथ जा सकते हैं। वैसे यार मुझे इसका डिजाइन थोड़ा सा और जो है कॉम्पैक्ट होना चाहिए था, थोड़ा सा और जो है स्लीक डिजाइन होना चाहिए था, थोड़ा सा मोटा लग रहा है यहाँ पे इसके ईयरबड्स। लेकिन अगर मैं बात करूँ कंफर्ट की तो इन्हें पहन करके देखते हैं। ओके, काफी ज्यादा कंफर्टेबल है, हालांकि लाइट वेट भी काफी ज्यादा है और डेफिनेटली अगर आप कानों में इनको पहनोगे तो काफी ज्यादा नोटिस हो जाएंगे, क्योंकि बहुत ज्यादा मोटे और काफी ज्यादा बड़े दिखते हैं कान पे। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का लुक है, लेकिन फिटिंग और कंफर्टेबिलिटी के मामले में बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल है और फिटिंग भी बहुत ही अच्छी है। लेकिन उतनी भी टाइट फिटिंग नहीं है कि आप यहाँ पे जिम में जाकर इसको यूज कर सकें। नॉर्मल घर पे यूज करने के लिए काफी सही है या फिर ट्रैवल वगैरह में यूज करने के लिए बढ़िया रहेगा। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी, डिजाइन काफी अच्छा है, कंफर्ट काफी अच्छा है, यहाँ पे फिटिंग काफी एवरेज है। तो ओवरऑल यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको अगर लेना चाहिए या नहीं। लेकिन एक चीज में ये वाला ईयरबड पीछे रह जाता है, जो कि यहाँ पे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी। इसमें आपको ब्लूटूथ 5.2 मिलता है। हालांकि दोस्तों अभी मार्केट में ब्लूटूथ 5.3 का टाइम आ चुका है। इसको फोन के साथ कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे ढक्कन खोलना है और आपको अपने फोन में जो है कुछ इस तरीके का पॉपअप देखने को मिल जाएगा। इसका मतलब यह है कि इसमें आपको गूगल फास्ट पेयरिंग का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि काफी अच्छी बात है। ब्लूटूथ वर्जन पुराना दिया गया है, लेकिन उसके बाद भी यहाँ पे जो है गूगल फास्ट पेयरिंग दिया गया है, जो कि काफी तगड़ी बातचीत है। साथ में जैसे ही आप इसे पेयर करोगे तो ये आपको बोट हियरेबल्स ऐप डाउनलोड करने के लिए कहेगा, तो यहाँ पे हम इंस्टॉल कर लेंगे। सेटिंग्स के अंदर चले तो आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का जो है पूरा इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा बैटरी परसेंटेज देखने को मिल रहा है। यहाँ पे जो है फाइंड माई डिवाइस का ऑप्शन भी है, साथ ही साथ यहाँ पे एच डी ऑडियो ए का कोडेक भी दिया गया, जो कि काफी अच्छी बात है। दो हजार रुपए के ईयरफोन्स में होना ही चाहिए। अब बाकी सारी चीजें देखने से पहले इनका एप्लीकेशन एक बार चेकआउट कर लेते हैं। सबसे पहले इनके एप्लीकेशन का नाम है बोट हियरेबल। ओपन करते आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। गेट सेट टू ट्रेंड यहाँ पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आपको लॉग इन कर लेना है अपना फोन नंबर डालकर। लॉग इन होने के बाद आपको यहाँ पे काफी सारे परमिशन वगैरह मांगता है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन यहाँ पे लोड हो रहा है। तो यहाँ पे काफी ज्यादा ट्राई करने के बाद भी इनका एप्लीकेशन इनके ईयरबड्स के साथ कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके का यहाँ पे जो है ये एरर देखने को मिल रहा है। देख सकते हैं यहाँ पे ट्रबल शूट या फिर रीट्राई का ऑप्शन कह रहा है और मैं ऑलरेडी दो से तीन बार रीट्राई कर चुका हूँ और यहाँ पे ये वाले पेज पे तो बिल्कुल भी कुछ भी नहीं आ रहा है। तो इनका जो एप्लीकेशन है वो उतना रिफाइंड नहीं है और यहीं पे जो है ये वाला ईयरबड्स मार खा जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो है बोट ने अपने एप्लीकेशन को अभी तक ढंग से जो है ऑप्टिमाइज नहीं किया है। देख सकते हैं यहाँ पे वापस से जो है रिफ्रेश वाला चीज आ गया है, जबकि यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर जो है यहाँ पे कनेक्टेड है हमारा बोट का ये एयरडोप्स 454। इनका एप्लीकेशन एंड्रॉयड में तो काम नहीं कर रहा, लेकिन यहाँ पे आईफोन पे इनका एप्लीकेशन काम कर रहा है, तो जल्दी से देख लेते हैं। तो एप्लीकेशन कुछ इस तरीके का है। सबसे पहले यहाँ पे ऊपर बैटरी परसेंटेज देखने को मिल जाएगा ईयरबड्स का, साथ में यहाँ पे साउंड के अंदर जो है आपको नॉइस कैंसिलेशन का तीन ऑप्शन देखने को मिलता है, ANC, डिफॉल्ट और एम्बिएंट। यहाँ पे डिफॉल्ट के अंदर अगर आप रखोगे तो आपका ANC ऑन नहीं होगा। यहाँ पे आप जैसे ही ANC मोड पे जाओगे तो आपका ANC ऑन हो जाएगा और बाकी तो मैंने बता दिया ANC कैसे काम करता है। साथ में यहाँ पे आपको एम्बिएंट मोड भी मिलता है। साथ में इनका एक स्पीक थ्रू मोड भी इन्होंने दिया है, जो कि एम्बिएंट मोड का ही थोड़ा सा मैक्स वेरिएंट है। जैसे कि अगर आप यहाँ पे एम्बिएंट मोड में जाते तो क्या होता है कि बाहर का आवाज आपको सुनाई देता है, लेकिन जैसे आप यहाँ पे स्पीक थ्रू ऑन कर लोगे तो यहाँ पे क्या होगा कि ये जो एम्बिएंट मोड है ना वो और भी ज्यादा जो है यहाँ पे बाहर का साउंड कैप्चर करने लगेगा। तो ये है इनका स्पीक थ्रू मोड। साथ में ये यहाँ पे बोट अडेप्टिव EQ, इसके अंदर जाकर के आप यहाँ पे जो है इक्वलाइजर वगैरह सेट कर सकते हैं। यहाँ पे जो है टेस्ट भी कर सकते हैं अपने कानों के हिसाब से। तो ये ऑटोमेटिकली आपके कानों के हिसाब से जो है ये सेट कर लेता है कि आपको यहाँ पे कौन सा साउंड क्वालिटी ज्यादा पसंद आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे आप ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे जो है रिकमेंडेड मोड एक आपके खुद के लिए बनाया जाएगा, जो कि यार आ, सिर्फ आपके लिए रहेगा। साथ में यहाँ पे जो है रिचर मोड भी रहता है, जहाँ पे जो है साउंड थोड़ी सी रिच हो जाती है, साउंड थोड़ी सी क्लियर होने की कोशिश करती है, लेकिन होती है कि नहीं वो आपको मैं बताऊंगा। साथ में यहाँ पे आप इंटेंसिटी कम ज्यादा कर सकते हैं इसी साउंड पर्सनलाइजेशन का। साथ में ये आपको दिखाता है कि इस एप्लीकेशन ने किस तरीके से यहाँ पे जो है आपके कान को एनालाइज करके यहाँ पे जो है किया है सारा ऑप्टिमाइजेशन साउंड क्वालिटी के अंदर।
हैं, लेकिन यहाँ पे कोई भी इक्वलाइजर नहीं दिया गया है जहाँ पे आप उस ग्राफ को अपने हिसाब से कस्टमाइज कर पाए। लेकिन टच कंट्रोल्स को कस्टमाइज करने का ऑप्शन जरूर दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लेफ्ट और ये राइट ईयरबड को आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हैं। वन टैप पे ये सारी चीजें हो जाती हैं। तो यहाँ पे वन टैप में आप वॉल्यूम अप डाउन भी कर सकते हैं, जो कि काफी अच्छी बात है। डबल टैप में आप यहाँ पे देख सकते हैं next, previous, play, pause, volume up down भी आप कर सकते हैं। मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा। साथ में वही सेम चीज आप यहाँ पे राइट वाले ईयरबड्स के साथ भी कर सकते हैं। तो टच कंट्रोल्स का कस्टमाइजेशन काफी अच्छा दिया हुआ है, लेकिन सिस्टम के अंदर देख सकते हैं in ear detection on off करने का जो है यहाँ पे टॉगल दिया है, multi point connectivity on off करने का टॉगल दिया है। लेकिन यहाँ पे इसके अंदर आप जा करके देख नहीं सकते कि यहाँ पे कितने डिवाइसेस कनेक्टेड है और कौन से कौन से डिवाइसेस कनेक्टेड है, वो आपको यहाँ पे इस वाले एप्लीकेशन में शो नहीं करेगा, जैसे कि आपको यहाँ पे रियलमी लिंक ऐप में शो करता है। साथ में यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह आता रहेगा। साथ में आपको यहाँ पे I P x five की रेटिंग मिल जाती है, जहां आप इसको हल्के फुल्के बारिश में लेकर जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे स्विमिंग पूल पे लेकर डूब मत जाना। साथ ही यहाँ पे आपको जो है कोई भी डस्ट प्रोटेक्शन नहीं दिया गया है। लेकिन यहाँ पे गेमर्स लोगों को ध्यान में रखा गया है और इसमें मिलता है 60 एम एस का लो लेटेंसी गेमिंग मोड, जो कि अच्छा काम करता है, लेकिन साउंड क्वालिटी यहाँ पे उतनी अच्छी नहीं है गेमिंग मोड के अंदर। उसके बारे में हम आगे बात करेंगे साउंड क्वालिटी वाले सेक्शन में, लेकिन गेमिंग मोड का जो लेटेंसी है वो काफी अच्छा मिलता है। अगर आप सोच रहे हैं कि भाई इसे गेमिंग के लिए खरीदना चाहिए या फिर नहीं, तो आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन ये मैं सिर्फ हल्के फुल्के गेमिंग के लिए रिकमेंड करूंगा। अगर आप यहाँ पे काफी ज्यादा प्रोफेशनल गेमर हैं, काफी ज्यादा हाई टीयर वाले प्लेयर हैं, तो आपके लिए बिल्कुल भी नहीं रहेगा। लेकिन भाई दो हजार रुपए के अंडर में बोट ने यहाँ पे सारे फीचर्स देने की कोशिश करी है। यहाँ पे आपको 32 डेसिबल्स का A N C active noise cancellation भी दिया गया है, लेकिन इसका एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन उतना कुछ खास काम नहीं करता, क्योंकि सिर्फ 32 डेसिबल्स का है। तो यहाँ पे सिर्फ घर के अंदर एसी, फैन या फिर अगर आपके घर में किचन में कहीं कुकर वगैरह का सीटी बजता है तो वो यहाँ पे ये जो है कैंसिल आउट कर पाता है। उसके अलावा ये बिल्कुल भी कोई चीज़ कैंसिल आउट नहीं कर पाता। जैसे कि अगर आप ट्रैफिक में अगर कहीं पे आप खड़े हो या फिर कहीं बाजार वगैरह जाते हैं तो यहाँ पे वहाँ पे जो है ट्रैफिक का आवाज़ बिल्कुल भी ये कैंसिल आउट नहीं कर पाएगा। एयरप्लेन और यहाँ पे ट्रेन में भी ये जो है बिल्कुल भी नॉइस कैंसिलेशन इसका उतना कुछ खास काम नहीं करेगा। तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि ANC तो दिया है, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ नाम का दिया है, 32 डेसिबल जो सिर्फ घर के अंदर काम करेगा। लेकिन एक चीज यहाँ पे बोट ने काफी तगड़ा किया है कि यहाँ पे आपको डुअल पेयरिंग या फिर मैं कहूं डुअल कनेक्टिविटी दिया है। इसका मतलब यह है कि आप यहाँ पे दो डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं एक ही टाइम पे। चलिए जल्दी से देख लेते हैं यहाँ पे किस तरीके से डुअल कनेक्टिविटी काम करता है। तो चलिए देख लेते हैं किस तरीके से डुअल पेयरिंग काम करता है। सबसे पहला जो तरीका है वो है यहाँ पे आपको सिर्फ ढक्कन ओपन करना है और आपका जो पहला वाला Phone है वो तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। लेकिन अब यहाँ पे बात आती है दूसरे Phone को कनेक्ट करने की, तो वो यहाँ पे कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे पहले वाले Phone के साथ जो है इसे डिस्कनेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने डिस्कनेक्ट कर लिया है और अब दूसरे वाले Phone के अंदर आपको सर्च कर लेना है। तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा airdopes flex 454 anc, यहाँ पे कनेक्ट कर लेंगे। और अब आप यहाँ पे देख सकते हैं 454 anc जो है कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पे पहले वाले Phone के साथ जाकर के फिर से हम यहाँ पे कनेक्ट पे क्लिक कर लेंगे। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे दो डिवाइसेस में एक ही टाइम पे ये कनेक्ट हो जाता है और डुअल कनेक्टिविटी कुछ इस तरीके से काम करती है। देख सकते हैं मेरे एंड्रॉयड Phone पे भी कनेक्टेड है और मेरे आईफोन में भी यहाँ पे कनेक्टेड है। इसी तरीके से आप यहाँ पे दो एंड्रॉयड स्मार्टफोन या फिर एक एंड्रॉयड स्मार्टफोन और एक विंडोज लैपटॉप कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर मेरे इस वाले Phone में मैं कुछ वीडियो देख रहा हूँ, कुछ फिल्म देख रहा हूँ, कुछ यहाँ पे गाने वगैरह सुन रहा हूँ और मेरे यहाँ पे इस वाले Phone में कॉल आ जाता है, तो ये वाले ईयरबड्स जो है ऑटोमेटिकली जिस वाले Phone पे कॉल आ रहा है उस पर स्विच कर जाएगा। तो ये डुअल कनेक्टिविटी काफी अच्छे तरीके से काम करता है। लेकिन साथ में इसमें आपको इन ईयर डिटेक्शन भी दिया गया है, जो कि मुझे काफी तगड़ा फीचर लगा। डेफिनेटली ये वाला जो फीचर है यहाँ पे दो हजार रुपए के अंडर में कोई दूसरा ईयरबड प्रोवाइड नहीं कर रहा है। ये वाला फीचर जो है काम का है और बहुत ही प्रैक्टिकली बहुत ही अच्छी तरीके से काम भी करता है। जैसे आप इन ईयरबड्स को कानों में डालोगे तो आपका जो गाना है वो ऑटोमेटिकली प्ले हो जाएगा। जैसे आप यहाँ पे ईयरबड को कान से बाहर निकालोगे ऑटोमेटिक पॉज हो जाएगा। तो ये है इन ईयर डिटेक्शन। चाहे आप यहाँ पे लेफ्ट वाला ईयरबड कान से बाहर निकाले या फिर राइट वाला ईयरबड कान से बाहर निकाले, यहाँ पे आपका जो गाना है, यहाँ पे जो आपका वीडियो है, मूवी जो भी आप देख रहे हैं वो यहाँ पे पॉज हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे साथ में बोट ने काफी एक्स्ट्रा फीचर्स देने की भी कोशिश करी है, जैसे कि बोट का स्मार्ट टॉक करके कुछ फीचर दिया है, जो कि मैं यहाँ पे साफ-साफ गिमिक कहना चाहूंगा। यहाँ पे क्या होता है कि जैसे अगर आप कोई कंटेंट वगैरह देखते हैं, जैसे अगर कोई आप यहाँ पे गाने वगैरह सुनते हैं और आपको कॉल आ जाता है, तो आप यहाँ पे आंसर बोलकर जो है कॉल को रिसीव कर सकते हैं, रिजेक्ट बोलकर कॉल को कट कर सकते हैं। आपका Phone पॉकेट में है, आप गाना सुन रहे हैं तो आपको Phone निकालने की जरूरत नहीं है, सिंपली आप ऐसे ही कमांड दे करके Phone को रिसीव या फिर कट कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके का फीचर है। हालांकि दोस्तों मुझे उतना कुछ खास लगा नहीं ये फीचर। साथ में इसमें आपको बोट स्पीक थ्रू करके भी कुछ फीचर दिया है, जो कि बेसिकली है ट्रांसपेरेंसी मोड। अगर आपके ईयरबड में ANC है, एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन है, तो उसमें ट्रांसपेरेंसी मोड भी होता है। तो उसी चीज को यहाँ पे इन्होंने नए नाम से निकाल दिया है। तो ये है बोट का स्पीक थ्रू फीचर। लेकिन इसका जो ट्रांसपेरेंसी मोड है या फिर मैं कहूँ एम्बियंस मोड है, वो काफी अच्छा काम करता है। माइक्रोफोन क्वालिटी इसकी अच्छी है। अब बात करते हैं बैटरी लाइफ और चार्जिंग की, लेकिन उससे पहले बैटरी कैपेसिटी चेक करना इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे आपको केस में मिलता है 480 एम एच बैटरी और बड्स में मिलता है 35 एम एच बैटरी। बड्स में यहाँ पे थोड़ा सा बैटरी कैपेसिटी कम दिया गया है। भाई इतने मोटे ईयरबड्स होने के बाद भी बैटरी कैपेसिटी कम दिया गया है, मुझे समझ में नहीं आया क्यों। लेकिन यहाँ पे साथ ही में बोट ने क्लेम किया कि आपका ये जो ईयरबड्स है 60 घंटे 60 आवर्स तक का बैटरी बैकअप देगा, जो कि थोड़ा सा अनबिलीवेबल है सोचना। यहाँ पे ये जो ये टेस्टिंग करते हैं या फिर ये लोग जो कहते हैं ये 60 घंटा 50 घंटे, ये लोग जो क्लेम करते हैं वो यहाँ पे एक लेबोरेटरी के अंदर टेस्ट किया जाता है, जहाँ पे ANC ऑफ रखा जाता है और साथ ही साथ यहाँ पे जो है वॉल्यूम को भी 60% रखा जाता है। तो अगर आप वॉल्यूम 60% रखोगे और ANC को ऑफ रखोगे तभी आपको 60 घंटे 60 आवर्स का बैटरी बैकअप मिलेगा। रियल लाइफ में देखने जाए तो इसमें आपको 40 घंटे या फिर मैं कहूं दो दिन का बैटरी बैकअप मिल सकता है केस के साथ। लेकिन साथ में यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग भी मिल जाता है। अगर आप इसे 10 मिनट चार्ज करोगे तो आपको यहाँ पे चार घंटे का बैटरी बैकअप मिलेगा, जो कि थोड़ा सा कम है अगर हम यहाँ पे कॉम्पिटिशन के साथ थोड़ा कंपेयर करने जाए तो। वैसे आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइए कि भाई इसके साथ किसका कंपेरिजन करना चाहिए। बहुत ही अच्छा फीचर है और काम का फीचर है। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज की बात करते हैं जो कि है यहाँ पे साउंड क्वालिटी। ये वाला चीज आपको सबसे पहले देखना चाहिए किसी भी ईयरबड को खरीदने से पहले। तो यहाँ पे इसमें आपको सबसे पहले मिल जाता है 10 एम एम के ड्राइवर्स, लेकिन यहाँ पे ये चीज जो है थोड़ा सा पीछे रह जाता है इस वाले मामले में, क्योंकि यहाँ पे इसके कंपटीशन में जितने भी ईयरबड्स आते हैं सब में आपको 11 या फिर 12 एम एम के ड्राइवर्स मिलते हैं। लेकिन ड्राइवर साइज उतने कुछ खास मैटर नहीं करते अगर इसकी साउंड क्वालिटी अच्छी होती है तो। अब बात करूं भाई इनके साउंड क्वालिटी की, तो सबसे पहले यहाँ पे जो है आपको हाई फाई साउंड दिया गया है, या फिर इनका जो है ये एप्लीकेशन के अंदर जाकर के आप अपने हिसाब से जो है साउंड वगैरह कस्टमाइज कर सकते हैं। लेकिन मैं अपना नॉर्मल साउंड क्वालिटी एक्सपीरियंस आपको बताऊंगा। रियल लाइफ में इसकी साउंड क्वालिटी मुझे बहुत ज्यादा बेस से भरी हुई लगी, बहुत ही ज्यादा बेस भरा हुआ है। यहाँ पे मैं ना पुराने गाने सुन रहा था जिसमें उतना बेस नहीं होता था यहाँ पे, लेकिन उसमें भी इस वाले ईयरबड ने ना पूरा बेस भर दिया है। क्लासिकल गाने सुनने में भी बेस मुझे बहुत ही ज्यादा फील हो रहा है। सिंगर की आवाज बहुत ही भारी भारी सुनाई दे रही है, जबकि यहाँ पे फीमेल सिंगर भी अगर गा रही है तो ऐसा लग रहा है कि भाई यहाँ पे बहुत ही आवाज भारी भारी सा सुनाई दे रहा है। तो ये था इनके नॉर्मल मोड का एक्सपीरियंस। लेकिन जैसे ही आप इनका जो वो रिचर वाला मोड है उसके अंदर जाते हैं तो वहां पे आपका जो साउंड है ना वो यहाँ पे थोड़ा सा जो है बैलेंस होने की कोशिश करता है, लेकिन हो नहीं पाता। थोड़ा सा क्लैरिटी बढ़ जाती है लेकिन उतनी क्लैरिटी नहीं बढ़ पाती है। बेस अभी भी उतना ही रहता है, बेस बहुत ही ज्यादा प्रोमिनेंट है, बहुत ही ज्यादा इसमें भर भर के दिया गया है। तो अगर आप एक बेस लवर हैं तो आप इसके साथ जा सकते हैं। लेकिन अगर आपको बैलेंस साउंड क्वालिटी पसंद है, अगर आपको भाई क्लैरिटी ज्यादा मैटर करती है, अगर आपको ट्रेबल्स अच्छे तरीके से सुनने हैं, अगर आपको छन छन वाली आवाज अच्छी तरीके से सुननी है, तो आपको ये वाला ईयरबड नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इसमें जो है बैलेंस साउंड क्वालिटी बिल्कुल भी नहीं मिलता। लेकिन मुझे पता है ये वाले ईयरबड्स 90% लोगों को अच्छे लगेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारे इंडिया में काफी ज्यादा लोगों को जो है यहाँ पे बेस पसंद आता है, तो उसके हिसाब से साउंड क्वालिटी अच्छी है, बेस भर भर के दिया गया है। लेकिन जो लोग को बैलेंस साउंड क्वालिटी पसंद है उनको यहाँ पे ये बिल्कुल पसंद नहीं आएगा। लेकिन दूसरे इंपॉर्टेंट चीज की बात करूं जो कि है यहाँ पे कॉलिंग, जल्दी से एक कॉलिंग टेस्ट परफॉर्म करते हैं जहां पे आपको मैं घर के अंदर और घर के बाहर जाकर के टेस्ट करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से इसके माइक्रोफोन्स काम करते हैं और यहाँ पे सामने वाले को आपका आवाज क्लियरली जाएगा या नहीं।
तो ये है एक कॉलिंग टेस्ट बोट के airdopes 454 anc से। यहाँ पे आप देख सकते हैं फैन फुल स्पीड पे चालू है, साथ ही साथ मैंने यहाँ पे एसी भी ऑन कर लिया ताकि आपको पता चले कि बैकग्राउंड नॉइस में यहाँ पे कितना जो है आपको आ रहा है, और आप यहाँ पे सुन करके डिसाइड कर सकते हैं कि यार मेरा आवाज कितना क्लियर आ रहा है, मेरा आवाज क्या आपको अच्छे तरीके से सुनाई दे रहा है या नहीं।
तो ये है एक कॉलिंग टेस्ट बोट के Airdopes four five four A N C का। यहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे की तरफ कितना ज़्यादा ट्रैफिक है और यहाँ पर स्क्रीन करके डिसाइड कर सकते हैं कि इसकी माइक्रोफोन क्वालिटी कैसी है। तो ये है एक माइक्रोफोन टेस्ट या फिर कॉलिंग टेस्ट आउटडोर कंडीशन में boAt Airdopes four five four A N C का।
तो भाई ओवरऑल मैं इस वाले ईयरबड के लिए बस एक ही चीज कहना चाहूंगा कि यार यहाँ पे ना बहुत सारे फीचर्स भर दिए गए हैं, उसके कारण से क्या होता है कि कुछ कुछ फीचर्स उतने अच्छे नहीं है। जैसे कि इनका जो ये ANC है वो उतना कुछ खास काम नहीं करता, सिर्फ घर के अंदर ही ये जो है उतना यूजफुल रहता है। घर के बाहर आप जैसे ही जाओगे ये ANC उतना काम करता हुआ नहीं दिखेगा आपको। साथ ही में इनका जो ये स्मार्ट टॉक वाला फीचर है जिसमें बोलते ही कॉल रिसीव या एंड हो जाता है, वो भी मुझे उतना कुछ खास पसंद नहीं आया। आधे से ज्यादा टाइम तो वो काम भी नहीं करता। लेकिन साथ में इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी है, बेस से भरा हुआ है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आपको बैलेंस साउंड क्वालिटी पसंद है तो आपको ये नहीं पसंद आएगा। लेकिन अगर आप बेस लवर है, आपको एकदम डुपचिक डुपचिक वाला जो है साउंड क्वालिटी पसंद आता है तो आप इसके साथ जा सकते हैं। और गेमर्स लोगों के लिए भी ये काफी एवरेज TWS निकल करके आता है। तो लेकिन इसकी जो सबसे बड़ी कमी है वो है इसका एप्लीकेशन। भाई इसका एप्लीकेशन अभी भी मेरे एंड्रॉइड फोन पे काम नहीं कर रहा है। देख सकते हैं आप यहाँ पे ये अभी भी जो है रिलोड रिलोड हो रहा है, बार बार रिट्राई रिट्राई कर रहा है, लेकिन बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है एंड्रॉइड फोन में। लेकिन भाई आईफोन में इनका एप्लीकेशन काम कर रहा है, तो एप्लीकेशन में भी इनको जो है थोड़ा सा ऑप्टिमाइजेशन करने की जरूरत है। तो ओवरऑल ये जो ईयरबड्स है बहुत ही एवरेज टाइप के निकल करके आते हैं। अब बाकी आप देख सकते हैं आपको कौन सा फीचर पसंद आता है तो आप उसके हिसाब से खरीद सकते हैं। मुझे यहाँ पे उतना ज्यादा अच्छा नहीं लगा ये, क्योंकि इससे भी बेहतर TWS यहाँ पे आते हैं। और कमेंट सेक्शन में मुझे लिख करके बताइए कि भाई किसके साथ इस वाले ईयरबड को कंपेयर करना चाहिए। बाकी इतना था इस वीडियो में। आपका वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।